पिछले कुछ दिनों में nagpur में corona के रोगियों की संख्या में अचानक वृद्धि हुई है। किसी भी स्थिति में पिछले वर्ष की स्थिति उत्पन्न नहीं होनी चाहिए, इसके लिए कोविड से जुड़े सभी नियमों का कड़ाई से पालन किया जाए, ऐसे आदेश शनिवार को आयोजित बैठक में डॉक्टर नितिन राउत इन्होंने दिए। डॉक्टर नितिन राउत ने शनिवार को संभागीय आयुक्त कार्यालय में एक आपातकालीन समीक्षा बैठक बुलाई, जिसमें मरीजों की संख्या क्यों बढ़ रही है इस संदर्भ में उन्होंने जानकारी प्राप्त की। उन्होंने बैठक से नागरिकों से यह भी अपील की कि corona अभी तक नहीं मिट पाया है और कहा कि नागरिकों के लिए मास्क पहनना, स्वच्छता का पालन करना और दैनिक गतिविधियों को सुरक्षित दूरी पर करना आवश्यक है। शनिवार को हुई इस वरिष्ठ स्तर की बैठक में संभागीय आयुक्त डॉक्टर संजीव कुमार, जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे, मनपा आयुक्त राधाकृष्ण बी, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, अतिरिक्त पुलिस आयुक्त सुनील फुलारी, मेडिकल कॉलेज के dean doctor R P Singh, Indira Gandhi medical college dean doctor Ajay Kiwalia, जिला सर्जन डॉक्टर देवेंद्र पाटकर, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डी एस सिलोकर आदि उपस्थित थे। इस दौरान पालक मंत्री ने सबसे पहले ग्रामीण क्षेत्रों की स्थिति को जाना। जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे और जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर ने ग्रामीण क्षेत्रों में चल रहे परीक्षणों और निवारक उपायों के बारे में जानकारी दी। उसके बाद उन्होंने मनपा आयुक्त राधाकृष्ण बी से जानकारी ली कि पिछले 12 दिनों में रोगियों की संख्या में भारी वृद्धि हुई है और ऐसा क्यों हुआ, जिस पर उन्होंने कहा कि नगर निगम प्रशासन इस संबंध में अध्ययन कर रहा है। चिकित्सा क्षेत्र के अधिकारियों और टास्क फोर्स के अन्य सदस्यों को भी रोगियों की संख्या में वृद्धि के बारे में पूछा गया था। तब बताया गया कि जलवायु परिवर्तन के कारण बीमारियों में वृद्धि के कारण रोगियों की संख्या बढ़ रही है। साथ ही पिछले कुछ दिनों में नागरिकों द्वारा भी corona से जुड़े नियमों का पालन नहीं किया जा रहा है। इस बैठक में डॉक्टर नितिन राउत ने आगे के उपाय सुझाए। उन्होंने कहा कि ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में कोविड परीक्षणों की संख्या बढ़ाई जानी चाहिए, जिससे नागरिकों को धार्मिक स्थानों और अन्य साधनों के माध्यम से मास्क पहनने और corona के बारे में अन्य नियमों का पालन करने के लिए निर्देश दिया जा सके। अगले 8 दिनों में इस मामले की फिर से समीक्षा की जाएगी और किसी भी हालत में जिले के मरीजों की संख्या में वृद्धि नहीं होनी चाहिए, ऐसी अपील इस बैठक में की गई। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ दिशा हटवार, BC news nagpur.